नमस्कार आप सभी को। अभी हाल ही में जो रिजल्ट आया ग्रुप डी का 11000 बच्चों का, इस रिजल्ट के रिगार्डिंग मैंने चेयरमैन साहब से बात की और चेयरमैन साहब को मैंने बताया कि चेयरमैन साहब जो ये रिजल्ट आया है इसमें बहुत सारी खामियां हैं। सबसे पहली खामी ये है कि जिन बच्चों का ऑलरेडी सिलेक्शन हो गया है उनके रोल नंबर इस रिजल्ट में कैसे आए। तो मैंने उनको ये भी बताया और उनको प्रूफ भी दिया और उन बच्चों के रोल नंबर भी उनको सेंड किए। 22 बच्चे इस 11000 के रिजल्ट में 22 बच्चे ऐसे हैं जिनका एएलएम, ठीक है, दिल्ली पुलिस और चंडीगढ़ पुलिस में सिलेक्शन हो गया। इससे अलग कुछ जेई के भी थे। अब मैंने उनसे कहा कि सर इसमें कुछ सुधार हो सकता है, तो उन्होंने मुझसे बोला कि अभी ये जो रिजल्ट है जो बच्चे ज्वाइन करेंगे उनको तो हम ज्वाइनिंग देंगे और जो ऑलरेडी ज्वाइन कर चुके हैं वो ज्वाइन क्यों करेंगे, वो क्यों आएंगे, तो फिर उनका नाम अपने आप रद्द हो जाएगा। तो फिर मैंने उनसे काउंटर क्वेश्चन किया कि सर ये तो उनका नाम रद्द हो जाएगा, पर ये जो 22 बच्चे हैं इनकी जगह अगर आप पहले ही इनके नाम काट देते तो क्या कट ऑफ कम नहीं जाती, माइनस नहीं होती? क्या सर ये बच्चे जो नए लगते ये सिर्फ ग्रुप डी के नहीं होते? तो मैंने उनसे ये काउंटर क्वेश्चन किया तो उन्होंने कहा कि अभी ये हमारा जो रिजल्ट है अभी हमने इलेक्शन की वजह से या कैसे भी लगा लो इस वजह से हमने इशू कर, कर दिया, लेकिन अब एक महीने बाद उन्होंने मुझसे बोला, उन्होंने मुझे आश्वासन दिया एक महीने तक हम देखते हैं कि कौन-कौन लोग ज्वाइन करते हैं, कौन-कौन लोग नहीं करते हैं। फिर उसके नेक्स्ट मंथ हम दोबारा से एक और लिस्ट आउट करेंगे जिसमें ये लोग नहीं होंगे जो ऑलरेडी सिलेक्टेड हैं। और इसी एक महीने में उन्होंने मुझे ये भी बताया कि टीजीटी और छप्पन सत्तावन के बच्चे भी हैं। फिर मैंने उनसे काउंटर क्वेश्चन और किया, मैंने कि सर टीजीटी और छप्पन सत्तावन, छप्पन सत्तावन में लगभग बारह हजार है और टीजीटी में चौहत्तर इकहत्तर है। सर ये भी इस ग्रुप डी के रिजल्ट में शामिल हैं सर, और ये भी जब इनका रिजल्ट आ जाएगा, जब ये ज्वाइन कर लेंगे ग्रुप डी को तो भागेंगे तो कट ऑफ पर प्रभाव पड़ेगा नहीं पड़ेगा? तो उन्होंने कहा बिल्कुल नहीं पड़ेगा, कट ऑफ पर बिल्कुल भी प्रभाव नहीं पड़ने वाला इस बात से। सिर्फ जब कट ऑफ आएगी तो इससे नीचे ही जाएगी, ना कि ऊपर। अब फिर मैंने उनको एक चवालीस हजार वैकेंसी थी ये ग्रुप सी की, टोटल चवालीस हजार, इन चौदह हजार से ये चौदह हजार जो है ग्रुप डी की हैं।
जो ये चवालीस हजार वैकेंसीज के बारे में मैंने उनसे बात की, मैंने कि सर इनमें से अभी तक आपने इन टोटल चवालीस हजार वैकेंसी में से आपने केवल दस हजार के सम दस हजार दो सौ बयासी तिरासी का रिजल्ट घोषित किया है सर, जेई का और इसका, और इसके अलग अभी आपने दस हजार ग्रुप डी का रिजल्ट क्लियर किया है, ग्यारह हजार मान लो, ग्यारह हजार ही सॉरी, तो ग्यारह हजार का रिजल्ट सर आपने अभी डिक्लेयर किया है, तो यही तो रिजल्ट है बस आपका बीस हजार। ये तैतालीस हजार बच्चे, चवालीस हजार बच्चे कहाँ जाएंगे? और आपने जो एएलएम इनका चार हजार बच्चे अभी इसमें बच रहे हैं ग्रुप सी में, एएलएम एस ए जेई वगैरह, इनका क्या होगा? तो इस तरीके से मैंने उनसे बहुत सारी बातें की। उन्होंने कहा सबका हम नई भर्ती तो निकालेंगे नहीं इस इलेक्शन के दौरान, लेकिन हाँ हम धीरे धीरे पुरानी भर्तियों को पूरे करते जाएंगे, उनके रिजल्ट निकालते जाएंगे, ऐसा करके उन्होंने मुझसे कहा। और मैंने उनसे ये भी कहा कि सर ग्रुप डी में जो ये बच्चे थे, ग्रुप डी का जो हाईएस्ट स्कोर था, ये जो चौहत्तर और पचहत्तर नंबर है ना ग्रुप डी के, ये ज्यादा बच्चों के नहीं है, ज्यादा ज्यादा बीस पच्चीस बच्चों के नंबर हैं बस, ये इतने इतने हाई स्कोर किसी का नहीं है। एक्चुअली में मैंने उनसे पूछा भी कि सर ग्रुप डी के बच्चों का स्कोर कितना हाईएस्ट, तो उन्होंने मुझे बताया ग्रुप डी के बच्चों का जो लगभग लगभग सबसे ज्यादा स्कोर है वो छियासठ और अड़सठ है, इतना है सबसे ज्यादा, जनरल की बता रहा हूं मैं आपको। तो मैंने अब क्या होगा, अब आप नेक्स्ट कदम क्या उठाएंगे, तो उन्होंने मुझसे बोला कि जैसे ही टीजीटी और छप्पन सत्तावन का रिजल्ट डिक्लेयर करेंगे, अगर छप्पन सत्तावन और टीजीटी के बच्चे इसमें हैं, मैंने की हंड्रेड परसेंट हैं, क्योंकि ये जॉब इसलिए कर रहे हैं इस ग्रुप डी में क्योंकि उनका रिजल्ट उसमें नहीं है, उनको लग रहा है कि ये भर्ती रद्द हो जाएगी इस तरीके से। तो मैं आपको बता दूं, उन्होंने मुझसे बोला कि भर्ती तो कोई भी रद्द नहीं होगी, अगर भर्ती रद्द होती तो बहुत पहले हो जाती, खासकर छप्पन और सत्तावन, ठीक है, क्योंकि दोनों पर केस है, और टीजीटी पर तो केवल फाइव मार्क्स का केस है, और एक केस और है स्टे का, पता नहीं किसका, वो मैंने उनसे ज्यादा डिटेल में नहीं पूछा टीजीटी के बारे में। तो आई होप आप अच्छे से समझ गए होंगे। और फिर दोबारा से मैं आपको मोटा मोटी बता देता हूं कि जो ये रिजल्ट है ग्यारह हजार का, बाकायदा जल्दबाजी में बना है, इलेक्शन की वजह से बना है, और जो भी सुनवाई होगी, जो भी रिजल्ट आते जाएंगे, ये सीटें खाली होती चली जाएंगी। जो ग्यारह हजार का रिजल्ट है, इसीलिए उन्होंने चार हजार की चार हजार वैकेंसी ग्रुप डी की रोक दी। तो सबका सॉल्यूशन होगा, जितनी भी आप जिन लोगों का भी नंबर आना चाहिए उनका नंबर हंड्रेड परसेंट आएगा ग्रुप डी में। और उन्होंने मुझसे बोला कि जो ग्रुप डी के हैं वो ग्रुप डी में ही लगेंगे और ग्रुप सी के हैं वो ग्रुप सी में ही लगेंगे, और चाहे हमें कितनी बार भी वेट, वेटिंग निकालनी पड़े हम जरूर निकालेंगे वेटिंग। और प्रत्येक के घर बाकायदा उनको बुलाने के लिए लेटर भी सेंड किया जाएगा, ऐसा चेयरमैन साहब ने मुझे कहा। तो आई होप आप अच्छे से समझ गए होंगे और आपको मेरी जानकारी बहुत अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपके पास मेरी अपडेट आ जाए। और ठीक है, बाकी ये रिजल्ट आपके लिए कोई मायने नहीं रखता। ये जो रिजल्ट आया है ये बिल्कुल कैसे कहते हैं ना, हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और। ये जितने भी लोग ज्वाइनिंग कर रहे हैं ना, ये कोई भी ज्वाइनिंग नहीं कर रहा। आपका कोई आस पड़ोस में से लगाए तो उससे पूछ लेना या उससे बात कर लेना, वो या तो एल एम होगा या उसकी ज्वाइनिंग पहले होगी। और इनमें से कम से कम बाईस बच्चे की लिस्ट तो मैंने दे दी, पाँच हजार छः हजार तो पाँच से छः हजार लोग तो ऐसे लोग हैं जो ऑलरेडी जॉब पर हैं और जो इस जॉब को ज्वाइन नहीं करेंगे। तो वेटिंग तो भैया बहुत सारी आने वाली है, मैं आपको बता दूं। तो मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको बहुत अच्छी लगी होगी और खुश होंगे। बाकायदा मैंने बात करी आप लोगों के रिगार्डिंग, क्योंकि आप लोगों को बहुत ज़्यादा दुख था और मुझे भी बहुत दुख, बहुत ज़्यादा दुख था इस बारे में। मैं आपको बता दूं, मुझे आप लोगों के लिए दुख क्यों है, क्योंकि आप लोगों के घर में एक्चुअल में नौकरी आनी चाहिए। और मैं अपने बारे में बता दूं, मैं गौरव शर्मा दिल्ली सरकार में as a PGT English lecturer हूँ, ठीक। सिर्फ मुझे इस बात का दुख है कि ये जॉब जिनको मिलनी चाहिए उनको नहीं मिल रही। एक्चुअली में गरीब लोगों के लिए है, मीडियम क्लास के लोगों के लिए, जिन जो इतने नंबर गेन नहीं कर पाए, और बस यही कारण था मेरा। हालांकि आप सब लोग समझते हो कि कोई यूट्यूब टीचर या कोई भी इतना बच्चों के लिए गहराई से बिल्कुल भी नहीं सोचता। बाकी आप लोग हो, मैं आप लोगों के लिए समर्पित हूँ। जो भी आप सोचते हो मुझे आप अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और मेरे पास तुरंत कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपके पास हमारी मे, मेरी अपडेट आपके पास आ जाए। और प्लीज़ प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सअप, इंस्टा, फेसबुक पर शेयर करें। और ये मेरा टेलीग्राम का एड्रेस है ग्रुप का, at the rate advice forty four. इस टेलीग्राम के ग्रुप को आप ज्वाइन कर लीजिए और इस पर भी आपको सारी इन्फॉर्मेशन आती रहेंगी। नमस्कार।